नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel। दलित महिला से मारपीट और जमीन कब्जा करने के आरोप में जेल में बंद प्रतापगढ़ जिले से समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव के समर्थक एक बार फिर आक्रोशित हुए। आपको बता दें कि जेल में बंद सपा के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव के मारपीट का मामला आया, जिसके बाद उनके समर्थकों में एक बार फिर आक्रोश आ गया। इसके बाद यह मामला लखनऊ तक गर्मा गया। आपको बता दें कि शनिवार को अफवाह उड़ा कि 12 बजे जेल में बंद समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव के साथ मारपीट की गई है और वह काफ़ी गंभीर रूप से घायल हो गए हैं और जेल प्रशासन इस घटना को अब छिपाने की कोशिश कर रही है। जब यह सुना सपाइयों ने तो सपाइयों में एक बार फिर बड़ा आक्रोश फैल गया। इस वारदात की सूचना लखनऊ स्थित सपा मुख्यालय तक पहुंच गई। वहां से इस मामले की जानकारी जब समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को हुई तो खलबली मच गया। जब जेलर भारती चौधरी से इसके बारे में पूछा गया तो जेलर भौचक्का रह गए। जेलर ने मारपीट की घटना को अफवाह बताया। तब इसके बाद सपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने राहत की सांस ली। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव के भाई पूर्व चेयरमैन गुलशन यादव ने कहा कि यह एक साजिश के तहत उड़ाई गई अफवाह है। उनके भाई के साथ जेल में किसी तरह की मारपीट नहीं हुई है। आपको बता दें कि जैसे ही सपा जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव के बारे में अफवाह उड़ी कि जेल में उनके साथ मारपीट हुई है और वह गंभीर रूप से घायल हुए हैं, इसके बाद से तो उनके समर्थकों में भारी आक्रोश फैल गया और इसके बाद यह मामला इतना गर्मा गया कि यह मामला लखनऊ तक पहुंच गया। लेकिन बाद में पता चला कि यह सब एक अफवाह था और अब इस अफवाह फैलाने वाले की जांच हो रही है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।